परीक्षा पास करने वाले बनेंगे थानेदार और चौकी प्रभारी। इंस्पेक्टर, एसआई और सहायक सब इंस्पेक्टर को पास करनी होगी परीक्षा। पुलिस कमिश्नरी में शामिल थानों के थानेदार और चौकियों का प्रभार संभालने के लिए अधिकारियों को अब पुलिस कमिश्नरी की परीक्षा पास करनी होगी। डीसीपी निकिता खट्टर ने इसे लेकर पत्र जारी करने के साथ ही आवेदन करने को कहा है। haryana police commissioner B Satish Balan ने लिखित परीक्षा में बेहतर अंक पाने वालों को उनके अनुसार ही थानेदार और चौकी प्रभारी बनाने का निर्णय लिया है। परीक्षा में विभिन्न धाराओं के सामान साथ सामान्य ज्ञान और बेहतर पुलिसिंग से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर, सहायक सब इंस्पेक्टर को यह परीक्षा देनी होगी। वर्तमान थाना व चौकी प्रभारियों को भी इन इस परीक्षा में शामिल होना होगा। डीसीपी निकिता खट्टर की तरफ से जारी पत्र में थाना और चौकी प्रभारी की नियुक्ति प्राप्त करने के लिए लिखित परीक्षा देने के आदेश दिए गए हैं। पुलिस कमिश्नरी बी सतीश बालन का कहना है कि पुलिस कमिश्नरी में तैनात पुलिस अधिकारियों की सोच और व्यवहार भी उत्कृष्ट होना चाहिए। सरकार ने सोनीपत को पुलिस कमिश्नरी बनाकर अच्छी पहल की है। ऐसे में पुलिस अधिकारी के व्यवहार, सोच, ज्ञान और विचार को जांचा जाएगा। इसके लिए लिखित परीक्षा होगी। सोनीपत के पूर्वी, पश्चिमी और गोहाना जोन के थानों में थानेदार और चौकियों में प्रभारी बनाने के लिए आवेदन के लिए दो दिन दिए गए हैं। 2014 में ली थी परीक्षा। पुलिस कमिश्नरी बी सतीश बालन इससे पहले नवंबर 2014 से मार्च 2015 तक जिले के एसपी रह चुके हैं। तब भी उन्होंने इसी तरह की परीक्षा ली थी, जिसके बाद अंकों के आधार पर थाना प्रभारी नियुक्त किए गए थे। वर्ष 2014 में वर्तमान में सी आई ए गोहाना के प्रभारी धीरज कुमार ने परीक्षा में टॉप किया था। उन्हें तब कुंडली थाना का प्रभार मिला था। उन्हें अब फिर से परीक्षा में शामिल होना होगा।